लाख की है।
तो होगी।
होगी?
हम्म।
हैरानी नहीं हुई यहाँ पे सात लाख और वहाँ पे डेढ़ लाख बस।
हाँ मुझे हैरानी नहीं हुई क्योंकि जो पाकिस्तान है वो इस कदर मैं मैं क्या कहूँ कि यहाँ पे हर तरह से क्राइसिस हैं। तो इंडिया तो एक डेवलप कंट्री है ना तो उनसे तो वो तो उनसे कोई कंपैरिजन
पचानवे मॉडल पचानवे मॉडल वही स्टाइल दोबारा सिर्फ स्टिकर चेंज कर देते हैं। कोई One two five देख लें उसका हर साल में या सिलेंसर का कलर चेंज हो जाता है ऊपर से प्लेट हो जाता है।
One two five.
उनकी शेप कम से कम यंगस्टर के लिए बहुत अच्छी वो जिस तरह के बाइक दे रहे हैं। हर साल में देख लें उनकी अलग से अलग शेप आएगी। हमारा सिर्फ क्या है एक स्टिकर की चेंजिंग आती है या कोई हल्की फुल्की चेंजिंग कर
कौन सी बाइक यूज़ कर रहे हैं?
मैं बिल्कुल यूनाइटेड कर रहा हूँ मैं अभी।
आप अपनी बाइक से सेटिस्फाइड हैं?
फिफ्टी फिफ्टी हूँ।
क्या रीज़न है?
जाहिर सी बात है वो बिल्कुल ना माइलेज है ना एवरेज है लेकिन ये है कि पाकिस्तान की क्या कहते हैं बस सही है मतलब ये मैं कह सकता हूँ कि ठीक है। इंडिया के कंपैरिजन से तो नहीं है लेकिन कह सकते हैं सही है।
जय हिंद दोस्तों दोस्तों पाकिस्तान में royal enfield क्लासिक 350 की कीमत तकरीबन 12 लाख रुपए के आसपास है। वहीं Hero स्प्लेंडर की कीमत तकरीबन 6 लाख से लेकर 7 लाख रुपए के आसपास है। Bajaj पल्सर की कीमत तकरीबन 7 लाख रुपए से लेकर 9 लाख रुपए के आसपास है। और इसके बाद अगर हम TVS स्पोर्ट की बात करें तो उसकी कीमत तकरीबन 3 लाख रुपए से लेकर 5 लाख रुपए के आसपास है। अब सवाल ये आता है कि आखिरकार पाकिस्तान में भारतीय गाड़ी इतनी ज़्यादा महंगी क्यों है? क्योंकि इतनी कीमत में तो भारत में एक अच्छी खासी कार आ जाती है।
चेंज होगा पाकिस्तान में कब ये सारी चीज़ें देखो ना अब बाइक की कितनी कीमत नहीं है जितने के उसके टैक्स लगता है उसके ऊपर।
हाँ बिल्कुल ये बात भी आपकी ठीक है। हम अगर बाहर से कोई इंपोर्ट करवा रहे हैं बाइक तो इतना कि टैक्स लग जाता है कि इधर हम दो से तीन वो बाइक ले सकते हैं। ठीक है टैक्स सिर्फ इतना की लग सकता है।
एग्जैक्टली आप एक नॉर्मल प्राइस की गाड़ी लेते हो तो पाँच टोटल गाड़ी की प्राइस पाँच लाख होगी यहाँ पर ला के आप पंद्रह लाख रुपए की लेते हो।
हाँ बिल्कुल यही बात।
ये टैक्स जाते कहाँ?
ये तो हमें भी नहीं समझ आ रही जितना कि टैक्स अब इस हुकूमत ने कर दिया है कि हर एक चीज़ पर टैक्स है।
जितना टैक्स हमसे लेते हैं कि उतना टैक्स आपको लगता है कि वो इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं उस जगह के ऊपर।
अब देखो पाकिस्तान जैसे जो देश हैं वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में बहुत ही ज़्यादा पिछड़े हुए हैं। भारत और चाइना जैसे देशों में जो टेक्नोलॉजी ख़त्म हो जाती है वो पाकिस्तान में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी कहलाती है। और इसीलिए आज पाकिस्तान में जो होंडा सिटी हंड्रेड जैसी गाड़ियां हैं वो टॉप सेलिंग गाड़ियां कहलाती हैं, जो कि भारत में आज से तकरीबन बीस साल पहले ही बंद हो चुकी है। बेसिकली पाकिस्तान में दो तीन ही ऐसी कंपनियाँ हैं जो कि बाइक बेचती हैं, जिनमें से होंडा और सुजुकी जापानी कंपनियाँ हैं और कुछ चाइनीज़ कंपनियाँ हैं। पाकिस्तान में भारतीय बाइकों पर इतनी ज़्यादा इम्पोर्ट ड्यूटी लगाई जाती है कि जो बाइक भारत में पचास हज़ार रुपये की बिकती है वो पाकिस्तान पहुंचते पहुंचते छः लाख रुपए की हो जाती है। और इसीलिए भारत दुनिया का सबसे बड़ा टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर है। और अगर हम पाकिस्तान की इस लिस्ट में बात करें तो पाकिस्तान का नाम इस लिस्ट में दूर दूर तक नहीं दिखाई देता। पाकिस्तान में बहुत सारी कार और बाइक बनाने वाली कंपनियां चाइना से घटिया माल लेकर आती हैं, उस पर अपना लेबल चिपकाती हैं और पाकिस्तान में बेच देती हैं, पाकिस्तान के लोगों को उल्लू बना देती हैं। क्योंकि उनको भी ये चीज़ बहुत ही अच्छे से पता चल चुकी है कि पाकिस्तान के लोग कुछ भी नहीं कर सकते।
एंड दी एंड उनको यही सामान बहुत महंगे से महंगे दामों पर खरीदना होगा। दूसरी तरफ अगर हम भारतीय कंपनियों की बात करें तो जो आयशर मोटर की रॉयल एनफील्ड है, उन्होंने यूरोप, जापान, ऑस्ट्रेलिया समेत दुनिया के कई बड़े बड़े देशों में अपना दबदबा बनाकर रखा है। इतना ही नहीं, जो Bajaj, Hero और महिंद्रा की गाड़ियां हैं, उन्होंने अफ्रीका के तकरीबन 90 परसेंट मार्केट को कैप्चर करके रखा हुआ है और केवल Bajaj के पास ही अफ्रीका का तकरीबन 50 परसेंट मार्केट शेयर है। और इतना ही नहीं, Bajaj की जो सब्सिडरी है केटीएम, उनको भी अमेरिका और कई यूरोपियन देशों में बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। इसी के साथ साथ जो TVS मोटर कॉरपोरेशन है, उन्होंने भी इंडोनेशिया और रसिया समेत कई एशियन कंट्रियों में अपना बहुत ही बड़ा मार्केट शेयर बनाकर रखा हुआ है। पाकिस्तान में आज जो भी बाइकें बनती हैं उसमें तकरीबन 15 से 20 साल पुरानी टेक्नोलॉजी का उपयोग होता है, जबकि भारत इस फील्ड में पूरी दुनिया में नंबर वन बन चुका है और आज भारत में एक से बढ़कर एक बाइक बनाई जाती हैं और उनमें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का उपयोग होता है। भारत की अगर हम सबसे बड़े टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर की बात करें तो इसमें पहले नंबर पर Hero मोटर कॉरपोरेशन आती है, दूसरे नंबर पर Bajaj मोटर कॉरपोरेशन आती है जिसके अंतर्गत केटीएम आती है, तीसरे नंबर पर TVS मोटर कॉरपोरेशन आती है जिसके अंतर्गत नॉर्दर्न मोटर्स आती है, चौथे नंबर पर आयसर मोटर कॉरपोरेशन आती है जिसके अंतर्गत royal enfield आती है और पांचवें नंबर पर महिंद्रा एंड महिंद्रा आती है जिसके अंतर्गत जावा और येजदी आती हैं। इतना ही नहीं, भारत ईवी की फील्ड में भी बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और भारत में कई ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो कि इलेक्ट्रिक वाहन बना रही हैं, जैसे कि Hero electric, Bajaj electric, TVS electric, Ola और ईथर जैसे कई बड़े बड़े ब्रांड हैं जो कि अपनी ईवी स्कूटर्स और मोटरसाइकिल बना रही हैं और कई और नए नए ब्रांड यहाँ पर उत्पन्न हो रहे हैं। अब इस चीज़ को देखकर आप ये समझ सकते हो कि भारत और पाकिस्तान में जो अंतर है वो ज़मीन आसमान का अंतर है। भारत इस फील्ड में बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ चुका है और पूरी दुनिया में वर्ल्ड लीडर बन चुका है, जबकि पाकिस्तान अभी यहाँ पर शुरू भी नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर भारत की इस कामयाबी पर आप क्या कहना चाहते हो, आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताओ। एंड वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाओ।